दोस्तों, Jain community के लोग इस समय पे एक मैसिव प्रोटेस्ट कर रहे हैं। India गेट दिल्ली में तो इन्होंने प्रोटेस्ट किया ही है और ये प्रोटेस्ट पूरे India भर में हुए हैं। मध्य प्रदेश में भी प्रोटेस्ट हुए हैं, गुजरात में भी प्रोटेस्ट हुए हैं और ये प्रोटेस्ट की जो वजह है वो उसका ओरिजिन है झारखंड में। और उसके साथ साथ अगर आप देखो तो गुजरात में भी रिसेंटली एक घटना हुई है जहाँ से ओवरऑल ये प्रोटेस्ट उभर के आ रहे हैं। अब जैन्स, वैसे तो देखा जाए तो जैन एक बहुत ही पीसफुल आप कह लीजिए you know group of people, वैसे तो सब लोग ग्रुप ऑफ पीपल पीसफुल है, बट जैन्स की ओवरऑल जो आबादी है, जो प्रोपोर्शन है आबादी का ओवरऑल पूरे India की आबादी में, वो बहुत कम है। India की टोटल आबादी का प्रोपोर्शन देखें तो लगभग 80% लोग हिंदुइज्म फॉलो करते हैं, 15% लोग इस्लाम, क्रिश्चियनिटी 2.3%, सिखिज्म 1.7%, बुद्धिज्म 0.7%। India की आबादी का केवल 0.4% फॉलोअर्स जैनिज्म धर्म के हैं। तो Jain constitute 0.4% of the population of India. But चूंकि हमारी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, 130-140 करोड़, तो यहाँ पे भी जो Jain community की ओवरऑल आबादी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। अब इस कंटेक्स्ट में देखा जाए तो रिसेंट जो Jain community है जो कि यहाँ पे धरना प्रदर्शन कर रही है, वजह क्या है? वजह यह है कि हेमंत सोरेन की जो सरकार है झारखंड के अंदर, उसने ये डिक्लेयर किया है कि Sammed Shikarji को as a tourist spot develop किया जाएगा, जबकि Jain community को यह बोलना है कि Sammed Shikarji की बहुत ही बड़ी रिलीजियस वैल्यू है Jain community के लिए, तो वो केवल एक पिलग्रिमेज स्टॉप होना चाहिए, उसको एक टूरिस्ट स्पॉट डिक्लेयर नहीं करना चाहिए। ये जो Sammed Shikarji है झारखंड के पारसनाथ हिल्स में लोकेटेड है, एक सैक्रेड पिलग्रिमेज साइट है ये जैन्स के लिए, और इस सैक्रेड पिलग्रिमेज साइट को हेमंत सोरेन की सरकार ने टूरिस्ट स्पॉट की तरह डेवलप करने की बात कर दी। ठीक है ना भाई। तो ये जो झारखंड सरकार का नोटिफिकेशन था जिसने बोला कि इस पिलग्रिमेज साइट Sammed Shikarji को टूरिस्ट डेस्टिनेशन की तरह डेवलप किया जाएगा, बस इसके अगेंस्ट एजिटेशन हो रहा है। हालांकि एजिटेशन बहुत पीसफुल तरीके से हो रहा है और ये सब झारखंड में नहीं हुआ, मध्य प्रदेश में भी जो जैन सोसाइटी के लोग थे वो सड़कों पर उतर आए प्रोटेस्ट करने के लिए। जो पहले चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं मध्य प्रदेश के कमलनाथ साहब, उन्होंने पीएम मोदी जी को चिट्ठी लिखी, झारखंड के चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन को चिट्ठी मिली कि भैया ये जो रिकंसीडर करिए अपने डिसीजन को, जो कि आपने डिसाइड किया है कि पारसनाथ हिल्स में जो Sammed Shikarji इसको टूरिस्ट स्पॉट बनाएंगे, ये गलत है। जैन community के लोगों के लिए इस पारसनाथ हिल में बसे Sammed Shikarji की वैल्यू क्या है? वैल्यू ये है कि जो 24 तीर्थंकार रहे हैं जैन रिलीजन के, इसमें से 20 तीर्थंकारों को साल्वेशन, मोक्ष, ज्ञान की प्राप्ति Sammed Shikarji में हुई थी, ऐसा इनका मानना है।
और इस कंटेक्स्ट में बहुत सारे पॉलिटिकली सिग्निफिकेंट एंटिटीज़ के स्टेटमेंट आए, जैसे कि फॉर एग्जांपल विश्व हिंदू परिषद ने भी यहाँ पे स्टेटमेंट जारी करके बोला है कि भाई ये जो राज्य सरकार का डिसीजन है, झारखंड राज्य सरकार का, ये गलत है, पिलग्रिमेज साइट को पिलग्रिमेज साइट ही रहने दीजिए, उसको टूरिस्ट स्पॉट मत बनाइए। विश्व हिंदू परिषद ने यह भी बोला है कि झारखंड में एक मिनिस्ट्री ऑफ पिलग्रिमेज बनाना चाहिए ताकि सिद्ध क्षेत्र पार्श्वनाथ माउंटेन, जिसके ऊपर ये Sammed Shikarji है, इसको प्रॉपर तरीके से कंजर्व किया जा सके एज अ पिलग्रिमेज साइट। तो सिद्ध पार्श्वनाथ माउंटेन और इसके ऊपर जो तीर्थराज सामेत पीक है, जहाँ पे Sammed Shikarji है, वहाँ पे जो भी अमेंडमेंट्स के थ्रू ये जो नोटिफिकेशन लाए गए हैं, इनके थ्रू जो भी अमेंडमेंट्स किए गए हैं, ये बोला गया है कि हाँ भाई ये टूरिस्ट स्पॉट बनेगा, वो नहीं होना चाहिए यहाँ पे। इसके साथ साथ अगर आप रिसेंटली देखोगे तो गुजरात में अभी 16 दिसंबर 2022 को एक जैन टेम्पल भी वेंडलाइज कर दिया गया था एंटी सोशल एलिमेंट्स के द्वारा। तो इस वेंडलाइजेशन के अगेंस्ट भी यहाँ पे ओवरऑल अगर आप देखो तो ये मतलब प्रोटेस्ट हुए। तो ये जो Jain community प्रोटेस्ट कर रही है केवल एक वजह से नहीं कर रही, इसमें दो तीन वजह हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट वजह है वो ये है कि Sammed Shikarji को आप पिलग्रिमेज स्पॉट रहने दीजिए, इसको टूरिस्ट स्पॉट मत बनाइए। दूसरा, 16 दिसंबर 2022 को गुजरात में जो जैन टेम्पल का वेंडलाइजेशन हुआ है, इसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट। उसके साथ साथ ये जो गुजरात का टेम्पल है ना, पालीटाना टेम्पल, जिसको वेंडलाइज किया गया था, इसके आसपास बहुत सारी Illicit Liquor बेची जा रही है और इलीगल Mining भी करी जा रही है। तो समझिए, गुजरात के पालीटाना टेम्पल के आसपास के इलाकों में इलीगल Mining चल रही है और Illicit Liquor बेची जा रही है। इसको रोकने के लिए भी ओवरऑल यहाँ पे मेमोरेंडम सबमिट किया है Jain community के लोगों ने। तो उनका ये बोलना है कि गुजरात के पालीटाना इलाके के आसपास जो भी इलीगल Mining हो रही है इसको बंद करिए। साथ साथ जो इलिसिट दारू, वैसे तो गुजरात में दारू बैन है, लेकिन जो Illicit Liquor चल रहा है इसको भी यहाँ पे बंद करने की बात की जा रही है। तो ये तीन चार डिमांड्स हैं Jain community के लोगों की। अब ओवरऑल इसके Sammed Shikarji के बारे में थोड़ा जानते हैं। लोकेटेड एट पारसनाथ हिल्स, यहाँ पे आपको माउंटेन के टॉप पे Sammed Shikarji दिख रहा है। हर साल बड़े तादाद में Jain community के लोग यहाँ पे अपने भगवान को मानने के लिए जाते हैं। Sammed Shikarji के बारे में थोड़ी और बात कर लेते हैं। इसको सम्मेद या Sammed Shikarji भी कहा जाता है। झारखंड की गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, पारसनाथ हिल के ऊपर। झारखंड स्टेट में सबसे ऊंचा पहाड़ पारसनाथ हिल ही है। सबसे इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो जैन तीर्थ है Sammed Shikarji. और चाहे आप जैन सेक्ट के अंदर दिगंबर सेक्ट को फॉलो करो, चाहे श्वेतांबर सेक्ट को फॉलो करो, दोनों ही सेक्ट के लोग Sammed Shikarji को इक्वल इंपॉर्टेंस देते हैं। आपसे एक सवाल है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए दिगंबर सेक्ट और श्वेतांबर सेक्ट जैन्स में क्या फर्क है। ठीक है, जो 24 जैन तीर्थंकर रहे हैं उसमें से 20 जैन तीर्थंकरों को मोक्ष इसी Sammed Shikarji में मिला है, ऐसा मानना है Jain community के लोगों का।
इनफैक्ट जो पांच तीर्थ का कंसेप्ट है श्वेतांबर सेक्ट में, जो पंच तीर्थ का कंसेप्ट है, जो पांच सबसे इंपॉर्टेंट साइट है, उसमें से एक Sammed Shikarji है। उसके साथ साथ आता है अष्टपद। अष्टपद कहाँ पड़ता है? उत्तराखंड में। फिर आता है आपका गिरनार, फिर Dilwara temples of Mount Abu, फिर आता है शत्रुंजय। इसमें शत्रुंजय भी गुजरात में पड़ता है, गिरनार भी गुजरात में पड़ता है, अष्टपद उत्तराखंड में पड़ता है, Sammed Shikarji झारखंड में पड़ता है और Dilwara temple of Mount Abu Rajasthan में पड़ता है। तो ये पांच इंपॉर्टेंट तीर्थ हैं जैन धर्म से रिलेटेड, इनके बारे में याद रखिएगा। अगर आपको नहीं पता है तो मैंने यहाँ पे बता दिया। अब Sammed Shikarji की रिलीजियस इंपॉर्टेंस इस बात से भी निकलती है कि जो जैन धर्म के ट्वेल्व सबसे इंपॉर्टेंट टेक्स्ट हैं उसमें से एक टेक्स्ट है जनत धर्म कथा, इसके अंदर भी Sammed Shikarji का वर्णन किया गया है। उसके साथ साथ एक बारहवीं शताब्दी की बायोग्राफी है पार्श्वनाथ की। पार्श्वनाथ जी की जो बायोग्राफी है पार्श्वनाथ कारिता, इसमें भी Sammed Shikarji का मेंशन किया गया है। फिर एक तेरहवीं शताब्दी का पाम लीफ मैन्युफैक्ट है कल्पसूत्र और कलक कर्य कथा, इसमें भी ओवरऑल ये बताया गया है, मतलब एक सीन को दर्शाया गया है कि पार्श्वनाथ जी निर्वाण ले रहे हैं Sammed Shikarji के अंदर। तो बेसिकली Sammed Shikarji की जो रिलीजियस इंपॉर्टेंस है जैन धर्म के फॉलोअर्स के लिए वो बहुत ज्यादा है। इनफैक्ट अगर आप देखो तो Jain community का सबसे इंपॉर्टेंट वर्शिप प्लेस Sammed Shikarji है। Sammed Shikarji में जो मंदिर है उसको किंग वीराधवला और विसलदेव ऑफ वघेला डायनेस्टी के समय में बनाया गया था। इसमें बीस तीर्थंकारों की मूर्तियां हैं, उन तीर्थंकारों की जिनको यहाँ पे ओवरऑल, अ, मोक्ष मिला हुआ है। ठीक है, जब मुगलों का राज था India के अंदर, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, तो एम्परर अकबर ने पंद्रह सौ तिरासी में एक फरमान जारी किया था और उस फरमान के तहत Sammed Shikarji का पूरा मैनेजमेंट Jain community को दे दिया गया। और इसमें अकबर ने इस पर्टिकुलर फरमान ने यह भी बोला था कि इस Jain community की रिलीजियस फीलिंग्स का ध्यान रखते हुए ये जो पर्टिकुलर Sammed Shikarji है इसके आसपास किसी भी जानवर को मारा नहीं जाएगा। तो अकबर के अंदर उस समय पे इतना सेंस था कि पंद्रह सौ तिरासी में Jain community को ऑनर करते हुए अकबर ने बोला कि Sammed Shikarji का पूरा मैनेजमेंट Jain community के पास होगा और उसके आसपास के इलाके में किसी भी एनिमल को स्लॉटर नहीं किया जाएगा। फिर जो मुगल एम्परर जहांगीर था, इसका जो पर्सनल ज्वेलर था सेठ हीरानंद मुकीम, ये आगरा से Sammed Shikarji गया था जैन पिलग्रिमेज के लिए, खुद एक जैन थे। दो हज़ार उन्नीस में दिल्ली सरकार ने Sammed Shikarji को मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना के अंदर शामिल किया। तो मतलब Jain community के लिए ओवरऑल Sammed Shikarji की जो इंपॉर्टेंस है इसको हम जानते हैं और उसी रिस्पेक्ट में इस प्रोटेस्ट की वैल्यू भी हम समझते हैं।
अब जैन धर्म से रिलेटेड कुछ केव्स, कुछ टेम्पल्स और कुछ स्टैचूज के बारे में जानकारी ले लेते हैं। केव्स की बात की जाए तो जो एलोरा केव्स हैं उसमें 30 से 35 नंबर की जो केव है महाराष्ट्र में, ये जैन धर्म को डिवोटेड है। वैसे देखा जाए तो एलोरा केव्स में हिंदू धर्म, बुद्धिस्ट धर्म और जैन धर्म, ये तीन धर्म की केव्स मिलती हैं। अब बताइए जो टोटल 34 केव्स हैं आपकी एलोरा में, उसमें से कितनी हिंदू धर्म की है, कितनी बुद्ध धर्म की, कितने जैन धर्म की। तो एलोरा केव्स में जैन धर्म की आपको केव मिलेगी। फिर मांगी तुंगी केव महाराष्ट्र, यहाँ पे जैन आर्किटेक्चर मिलेगा आपको। गजपंथ केव, ये भी जैन आर्किटेक्चर से रिलेटेड है। उदयगिरी खंडगिरी केव्स उड़ीसा, ये भी जैन आर्किटेक्चर से रिलेटेड है। हाथी गुम्फा केव उड़ीसा, सीतानवसल केव तमिलनाडु, ये सब जैन आर्किटेक्चर से रिलेटेड है। ठीक है ना। मैं आप समझ लीजिए, मैं यहाँ पे आपको एक तरीके का रिवीजन सा करा रहा हूँ कि जैन ओवरऑल देखिए, Jain community प्रोटेस्ट कर रही है तो कहीं ना कहीं ये न्यूज़ में है, और बुद्धिज्म और जैनिज्म से रिलेटेड सवाल पूछना यूपीएससी का फेवरेट पास टाइम है। इनफैक्ट पीसीएस में भी बहुत सारे वन लाइनर्स बुद्धिज्म और जैनिज्म से रिलेटेड आते हैं, इसलिए एक छोटा सा आपके लिए ब्रीफ लेके आया हूँ मैं। फिर टेम्पल्स की बात की जाए तो दिलवारा टेम्पल माउंट आबू राजस्थान जैन धर्म से बहुत रिलेटेड है। गिरनार और पालिटाना टेम्पल ये कहाँ पे? गुजरात में। मुक्तागिरी टेम्पल जैन धर्म से रिलेटेड कहाँ पे? महाराष्ट्र में। फिर कुछ स्टैचूज की बात कर लें तो गोमतेश्वरा बाहुबली स्टैचू ये कहाँ पे है? श्रवण बेलगोला कर्नाटका, जैन धर्म से रिलेटेड है। और स्टैचू ऑफ अहिंसा ऋषभनाथ ये कहाँ पे? मांगी तुंगी हिल्स महाराष्ट्र। तो I hope आपको दोस्तों यहाँ पे कुछ हल्का फुल्का जैन आर्किटेक्चर और टेम्पल्स के बारे में जानकारी मिली हो। देखिए वैसे तो जैनिज्म इतना बड़ा टॉपिक है ना, घंटों कम खत कम पड़ जाए, लेकिन छोटे समय में आपको यूजफुल इन्फॉर्मेशन देनी होती है, क्रक्सफुल इन्फॉर्मेशन देनी होती है, इसलिए कम समय में आपके लिए यूजफुल इन्फॉर्मेशन लाने की कोशिश करता हूँ। I hope, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाइएगा दोस्तों, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग से लेक्चर्स को शेयर करें। Have a great difference, good bye, ध्यान।